Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा हेयर पैक लेके आई हूँ सफ़ेद बालों के लिए स्पेशली, जिसका मेन इंग्रेडिएंट है दही। दही में मिलाएंगे हम एक ऐसा इंग्रेडिएंट जो आपके सफ़ेद बालों को काला करेगा। हफ्ते में एक बार अगर आप इसे यूज़ करते हैं, इस हेयर पैक को यूज़ करते हैं, तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपके बाल नॅचुरली ब्लैक होंगे, क्योंकि हम एक ऐसे इंग्रेडिएंट का यूज़ करने वाले हैं जो बालों में पिगमेंट को प्रमोट करता है, बालों की जो ब्लैकनेस होती है, जो मेलानिन होता है, उसे प्रमोट करता है और बहुत ही बढ़िया सा नेचुरल इंग्रेडिएंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को ध्यान से पूरा ज़रूर देखिएगा कि किस तरह से मैंने इसे बनाया है और कैसे इसे अप्लाई करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले मैंने लिया है दही यानी कि कर्ड। एक बोल के बराबर दही लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे मेथी दाना, 2 चम्मच मेथी दाना। मेथी हमारे बालों के लिए बहुत बढ़िया होता है, स्पेशली सफ़ेद बालों के लिए, क्योंकि मेथी में होता है अमीनो एसिड्स जो आपके ग्रे हेयर को क्योर करता है। प्रीमेच्योर ग्रेइंग हो गई है, समय से पहले हो गई है, तब तो ये बहुत बढ़िया काम करता है। और अगर ऐसे भी आपके सफ़ेद बाल हैं, इसे रेगुलर यूज़ करने से आपके सफ़ेद बाल धीरे-धीरे क्योर हो जाते हैं। सो ये है हमारा मेन इंग्रेडिएंट, ये है हमारा मिक्सचर जो हम हेयर पैक में मिलाएंगे। इसको आपको सोक करके रखना है कम से कम 4 से 5 घंटों के लिए, ताकि मेथी अच्छे से फूल जाए, सोलन अप हो जाए। तो 4 से 5 घंटे इसे हम छोड़ देते हैं और उसके बाद हमें इसे ग्राइंड करना है, यानी कि 4 से 5 घंटों बाद जब मेथी अच्छे से फूल जाए दही में, तो उसके बाद आपको इसे ग्राइंड करना है। तुरंत आपको ग्राइंड नहीं करना है क्योंकि ये ग्राइंड नहीं होगा, ये पिसेगा नहीं। कम से कम 4 से 5 घंटे छोड़ दें और दही के साथ ही इसे ग्राइंड करें। इसके बाद हमें अपना हेयर पैक का पाउडर तैयार करना है। तो हम ले रहे हैं मेहंदी। आप कोई भी मेहंदी ले सकते हैं दोस्तों, मैं जो यूज़ कर रही हूँ ज़रूरी नहीं है कि आप वही लें, क्योंकि कई सारे लोग आके कहते हैं कि ये मुझे सूट नहीं करता, वो नहीं करता है। तो आपकी पसंद की जो भी मेहंदी हो आप वो यूज़ करें। मेक श्योर कि वो नेचुरल हो, कोई केमिकल नहीं हो। अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से आप मेहंदी ले लें। और मेहंदी आपके बालों को कभी भी ख़राब नहीं करती है जब तक उसमें कोई केमिकल नहीं होता है, तो इस चीज़ से निश्चिंत रहिएगा। 2 चम्मच मैं यहाँ पे डालूंगी कॉफ़ी पाउडर, 2 बड़ा चम्मच हम लेंगे कॉफ़ी पाउडर का। और बहुत ही बेसिक सा हेयर पैक है, ज़्यादा कुछ आपको इंग्रेडिएंट्स इसमें चाहिए नहीं, क्योंकि आजकल बाहर जाना तो मुश्किल है, तो कोई भी ऐसे इंग्रेडिएंट अगर मैं मेंशन करूंगी तो आपको मिलेंगे नहीं। तो बेसिक चीज़ों का यूज़ करें जो हर बार आपके बालों में बढ़िया कलर दें। इसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये हमारा तैयार हो गया है हेयर पैक का पाउडर। अब इसमें हम ऐड करेंगे अपना दही और मेथी का जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो। बहुत ज़्यादा थिक पेस्ट आपको नहीं बनाना है, इस तरह का पेस्ट बनाइए ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और बहुत ही फाइन पेस्ट आपको बनाना है, वरना इस हेयर पैक को लगाने में आपको दिक्कत होगी अगर मेथी के चंक्स होंगे तो।
तो बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाइए और इसे मिक्स कर लीजिए इस हेयर पैक में। पानी के साथ हम इसे मिक्स कर रहे हैं। आपके पास चाय का पानी, कॉफ़ी का पानी, कत्था का पानी अगर ये सब है, बीटरूट जूस है तो आप उसे ऐड कर लें। मैं यहाँ बेसिक पानी से मिक्स कर रही हूँ क्योंकि इसी से इसका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। एक बार इसे बहुत ही थॉरली मिक्स कर लें ताकि कोई लम्स नहीं रहे। दोस्तों, मेहंदी लगाने का बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है, डाउट होता है कि बाल रेड कलर के हो जाते हैं, ऑरेंज हो जाते हैं, बाल ड्राई हो जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है। मुझे कम से कम 3 से 4 साल हो चुके हैं मेहंदी लगाते हुए, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस ज़रूरत ये होती है कि कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स हम उसके साथ मिलाएं जिससे हमारे बाल ड्राई डैमेज नहीं हो और हमारी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए ग्रे हेयर की और बाल ख़राब भी नहीं हो। अब इसे हम ओवरनाइट सोक होने देंगे और सुबह इसका कलर देखेंगे। देखिए कितना बढ़िया ब्लैक कलर आया है, आप देख सकते हैं। कोई एक्स्ट्रा चीज़ें मैंने इसमें मिक्स नहीं की थी, ना मैंने कत्था मिक्स किया, ना मैंने बीटरूट मिक्स किया, फिर भी इसका कलर कितना बढ़िया आया है। आप चाहें तो इसमें आंवला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, मैंने स्किप किया है क्योंकि आंवला पाउडर मैं काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ। बहुत ही बढ़िया सा स्मूथ सा पेस्ट बनता है। मेथी डालने की वजह से इसका कलर और भी ज़्यादा बढ़िया आया है। और मेथी अगर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो जड़ों से आपके बाल काले भी होते हैं। मेथी का तेल यूज़ करते हैं तो भी आपके बाल काले होते हैं। आप चाहें तो इस हेयर पैक के साथ साथ मेथी का ऑयल बना के उसे भी यूज़ करें। इस हेयर पैक को लगाइए, इसे आप 2 घंटे के लिए ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद बालों को ऑयलिंग करें और नेक्स्ट डे ही शैम्पू करें। इस हेयर पैक को ट्राई ज़रूर करिएगा, सारे इंग्रेडिएंट्स आपके घर में ऑलरेडी अवेलेबल होंगे। पसंद आई है वीडियो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.